हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चार नुस्खे में हम उप्चार नुस्खे चैनल में रोजाना एक लिटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उपचार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें आज जुन 2020 गणिश चतुर्थी व्रत चंद्रोदे समय ध्यान रखेंगे आठ खास बातें शास्त्रों के नुसार संकस्टी चतुर्थी व्रत हर माह भगवान गणिश जी की विशेश कृपा पाने के लिए रखा जाता है इस व्रत के प्रभाव से सबी लोगों के कश्ट दूर हो जाते हैं संकस्टी चतुर्थी हर महीने की कृष्णपक्स और शुकलिपक्स की चतुर्थी तिथी को मनाई जाती है इस व्रत में श्री गणेश जी की पूजा दो पहर के समय करने का विधान है आज इस वीडियो में हम आपको असार मह में आने वाली संकस्टी चतुर्थी व्रत की शुक्ति थी पूजा का शुब मूरत पूजा विधी चंडरोदय का समय और इस दिन सुकसम्रती वा धन प्राप्ती के लिए किन खास बातों का खयाल आपको रखना चाहिए इस बारे में बताएंगे सबसे पहले बात कर लेते हैं संकस्टी चतुर्थी व्रत शुब मूरत 2020 साल 2020 में असार माह में कृष्ण पिंगल संकस्टी चतुर्थी का व्रत 8 जून सुमवार के दिन रखा जाएगा संकस्टी के दिन चंद्रोदय का समय होगा रातरी 9 बचकर 57 मिनट पर संकस्टी चतुर्थी पूजा विधी जो भी लोग संकस्टी चतुर्थी का व्रत रखते हैं उन्हें प्रातकाल इसनान आदी के बाद व्रत का संकल्प लेते हुए दिन भर फलाहार और व्रत के नियमों का निश्टा से पालन करना चाहिए संकस्टी चतुर्थी की पूजा दोपहर में करने का विधाने इसलिए दोपहर में पूजा इस्थर पर गणिश जी की प्रतिमा इस्थापित कर सबसे पहले उन्हें चंदन का टीका लगा लें पूजा के दोरान प्रशात के तौर पर फल फूल चंदन धूब दीप केला और मौसमी फल साथी तिलव गुड के बने लड़ू भगवान गणिश जी को अरपित करें ध्यान रखें आज के दिन पूजा में मालक्षमी जी की प्रतिमा भी जरूर रखें क्योंकि गणपती जी की पूजा के दोरान मालक्षमी जी की पूजा शुब मानी जाती है अंत में व्रत कथा पढ़कर गणेश जी की आरतिकर पूजा संपने कर लें संकष्टी चतुर्थी महत्व शास्त्रों के अनुसार ऐसी मानेता है कि संकस्टी चतुर्थी पर श्री गणिश जी की पूजा दिन में दो बार करने से घर में सुक्सम्रति आर्थिक संपनेता के सांच साथ ज्यान और बुद्धी की प्राप्ति होती हैं माना जाता है कि चतुर्थी पर की गई पूजा के व्यक्ति के सभी कार्य सिद्ध होते हैं आज के दिन ध्यान रखें ये बात हैं गणिश जी को सभी देवों में प्रथम पूजी माना गया है कहते हैं कि यदि उनकी अराधना के समय नियमों का सही धंग से पालन कर छोटे-छोटे उपाए सच्चे मन से किये जाएं तो व्यक् दारन कर भगवान गणिश जी के समक्ष घी का चौमुखी दीपक जलाना चाहिए गणिश जी की पूजा के साथ ही आज के दिन मालक्ष्मी जी का पूजन भी जरूर करना चाहिए संकस्टी चतुर्ती के दिन भगवान श्री गणिश जी को दूरवाज जरूर चड़ाएं द्यान रखे कि भगवान गणिश जी की पूजा में उन्हें तुलसी दल नहीं चड़ानी चाहिए यूं तो सुबा का समय भगवान श्री गणिश जी की पूजा के लिए श्रेष्ट माना गया है लेकिन आज के दिन सुबह दोपहर और शाम तीनों ही वक्त भगवान श्री गणिश जी की पूजा की जा सकती है। कहा जाता है कि इस तरह नियमों और विदिविदान के साथ की गई पूजा भगवान सदेव सुविकार करते हैं और भक्तों की हर मनुकामना पूरी कर उन्हें समच्याओं से बाहर निकालते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हों तो आप उपचार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेर करना ना भूलें